लेट्स ठर्न आर बाइबल्स तो फर्स कॉरंथियन्स तर्टीन फोर आए अपनी बाइबल में निकाले पहला कॉरंथियों अध्या 13 वचन 4 आए से बाइबल में से हम पढती हैं प्रेम धीरजवंत है प्रेम दयालू है वचनसाद ये हमेशा सुरक्षित रखता है हमेशा प्रतीती करता है हमेशा आशा रखता और हमेशा धीरजवंत है जब हम नैनियम में ये देखते हैं जग कई येशु को देखना चाहता था आये लूक आध्याए उन्नीस बचन एक से लेकर बचन दस तक हम यहां पर पढ़ते हैं येशु यरियों में प्रवेश करके जा रहा था और देखो जक्कई नाम एक मनुष्य था जो जो चूंगी लेने वालों का स्थरदार और बहुत धनी था वो देखना चाहता था कि वह येशु कौन है परंतु भीड के कारण देखना सका क्योंकि वो नाटा था तो वो आगे दौड के जाता है तब उसने दौड कर आगे गया और गूलर के पेड पर वो चड़ गया कि उससे देखे क्योंकि येशु उसी मार्क से जाने वाला था इससे देखी वो भीड के आगे आगे दौड कर गया ये देखने के लिए कि येशु कौन था उसके दिल को देखिये क्योंकि वो एक नाटा व्यक्ती था इसलिए वो उस भीड के कारण येशु को नहीं देख सकता था वो दौडता है और वो उस पेड पर चड़ जाता है हम में से बहुत से लोग ऐसे ही हैं यदि हम नाटे हैं तो हम भीड को धक्का देकर आगे जाने के कोशिश करते हैं और बिल्कुल सामने वाली कतार में जाना चाहते हैं शायद हो सकता है कि वहां के कुछ और जाने के कोशिश कि वहाई क्योंकि आप अच्छे से देखना चाहते हैं आप कुछ भी चूखना नहीं चाहते हैं तो आप सब को धक्का मार कर आगे आते हैं सब से सामने में पहुंच आते हैं जक्के बिल्कुल ऐसे ही था वो मसी को देखने की तमन्ना रखता था तो वो दौड कर गूलर के पेड़ पर चड़ जाता है और येशु के आने की येशु को देखने की रहा देखता है वचन पाथ जब येशु उस जगह पहुंचा तो उपर दृष्टी करके उस से कहा जकेयस come down immediately I must stay at your house today क्योंकि आज मुझे तेरे घर में रहना अवश्य है अब येशु के दिल को देखी वहाँ पर शाद बहुत से लोग होंगे लेकिन इन सभी लोगों में वो इस नाटे जक्कई को देखता है जो कि एक छोटा सा नाटा व्यक्ती था वो ऊपर द्रिष्टी करकी ये कहता है कि हे जक्कई तुम वहाँ क्या कर रहा है come down नीचे आजा I must come to your house today आज मुझे तेरे घर में आना बहुत ही अवश्य है यहाँ पर येशु के पास में दो योजना थी जब येशु किसी नगर में जाता है वो होटल में कोई जगा बुक नहीं करता और नहीं अपने रिष्टार को फोन करके बताता कि देखो मैं आ रहा हूं तुम अपने घर को तयार रखना अगर हम कहीं जाते हैं तो हम लोगों को बताते हैं कि देखो हमारे हैं ये बात सच है ना लेकिन येशु ने ऐसा नहीं किया उसने कहा है जक्कई मैं तेरे घर में आ रहा हूं तू नीचे आजा जट नीचे आ हम ऐसा करते हैं जब हमारे पास में सबसे अच्छे महमित्र होते हैं, दोस्त होते हैं या कहिए कि जब हमारे पास बहुती निकटे ऐसे संबंदी होते हैं हमने घर से तो बस शुरू ही कर दिया है और बस एक फोन करते हैं ए, I'm coming हाँ, सुनो मैं आ रहा हूं बस इतना ही ये शुबस ऐसे ही था जक्कई के बिलकुल निकटथा पास था वचन छे और वो तुरंत जट नीचे उतर आया और बड़े आनन्द से उसे अपने घर ले गया ये देखकर सब लोग कुड कुडा कर कहने लगे वो तो एक पापी मनुष्य के घर जा उतरा है, वो कहने लगे याने उसके आसपास के जो लोग थे वो जक्कई को एक पापी व्यक्ती मानते थे क्योंकि वो क्या था? वो चूंगी लेने वाला था जक्कई इन सभी लोगों से पैसे मांगा करता था इस लोग उससे नफरत करते थे And they called him a sinner. और वो उसे पापी कहते थे. But look at Jesus. लेकिन यीशु को देखे. He becomes best friends with a sinner. वो एक पापी के साथ में सबसे अच्छा मित्र हो जाता है. He is so close with a sinner. वो एक पापी के साथ इंदना निकट आ जाता है. And Jesus goes to Zacchaeus' house. और ये शु जो है वो जक्कई के घर में जाता है वचन आठ लेकिन जक्कई ने खड़े होकर प्रभू से कहा ये प्रभू देख मैं अपनी आधी संपत्ति कंगालों को देता हूं और यदी मैंने किसी का कुछ भी अन्याय करके ले लिया है तो उसे चौग उना फेर दीता हूं आप जानते हैं ये तो एक पापी के लिए बहुत मुश्किल होता है क्या आप अपने आपको कभी पापी कहेंगे? क्या आप ये कहेंगे कि हाँ मैं एक पापी हूँ इसलिए तुम मेरे पास में मत आना? जाहे आपने जो भी गलती की हो जो कुछ भी हो चाहे हमने कुछ चोरी की हो या फिर हो सकता है जाहे हमने जूट बोला हो कोई भी अपने सही आपे में कभी भी खुद को एक बुरा व्यक्ती नहीं समझता है खुद को बुरा नहीं मानता क्योंकि ये तो मनुष्य का स्वभाव है हर कोई चाहता है कि उसे स्वीकार किया जाए हर कोई चाहता है और हर कोई चाहता है कि उससे प्यार किया जाए और इसलिए जब आप किसी ऐसे व्यक्ती से मिलते हैं तो आप जाकर उस व्यक्ती के सामने अपने पापों का अंगिकार करते नहीं बैठते हैं आप ये निश्चित करना चाहते हैं कि आप उस व्यक्ति के सामने बहुत अच्छा व्यवहार करें लेकिन जक्कई को दिखी एक बार ईश्यू उसके घर में आ जाता है उसके बाद वो कहता है प्रभू मैंने जिससे भी पैसा लिया है मैं उसे चार गुना दूँगा और मैं अपनी संपत्ती का आधा भाग कंगालों को देँगा और यदी मैंने किसी से अन्याय करके पैसा लिया है तो मैं उसका चार गुना उसको लटाँगा और अचानक एक चूंगी लेने वाला जो लोगों को धोका देकर या उनसे जबरसी करके पैसा लेता है वो उन्हें लॉटानी के बारे में स्पूच रहा है उतनी राशी नहीं लेकिन उनसे जो लिया उसका चार गुना लॉटाना चाहता है देखें मैंने ये एक कोट कहीं पढ़ा था एक पापी का सबसे बड़ा सबूत ये है कि वो कभी भी अपने पाप को पहचानता नहीं है यदि आप एक पापी है और लोग यदि आपको एक पापी कहते है कि आप तो आप कभी स्विकार नहीं करते हैं कि आपने वो गल्ती कि ये इस डर के कारण कि लोग आपके ऊपर में दोश लगाएंगे ये डर अंदर होता है ये डर होता है कि लोग आपका न्याय करेंगे और जब तक कि आप ये न जान ले कि हाँ वो वेक्ती आपके ऊपर दोश न लगाएगा आपका न्याय नहीं करेगा और जब तक कि आप ये न जान ले कि आप चाहे जो भी वेक्ती हो सामने वाला वेक्ती आपको स्विकार करता है जब तक आप ये न जान ले तब तक पापों का अगिकार नहीं करेंगे लेकिन इससे देखिए जक्कई के आसपास का हर एक व्यक्ती उससे पापी कह रहा था लेकिन जक्कई आकर उन्हें वो सब कुछ लोटाता है जो उसने उनसे लिया था पर मेशुराज आपके जीवन को बदल देगा यदि आप अपना जीवन समर्पित करना चाहते हैं यदि आप अपना जीवन येशु मसी को देना चाहते हैं तो आप अपने हाथों को उचा उठाएए और कहे प्रभू, I am yours मैं केवल तेरी ही हूँ मैं केवल तेरी हूँ मेरे जीवन में आजा मेरे प्रभू येशु मेरे जीवन में आ and change my life Jesus I need you Lord because I want to go to heaven and there is no way to heaven besides you I don't want to be left alone on this earth so Jesus come into my heart tell him how much you love him thank you Jesus thank you Jesus